गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कैसे हैं बेटा आप सभी? सभी बच्चे अच्छी तरह से हैं और अपना काम कर रहे हैं ना बेटा? बुक वर्क सभी बच्चों ने कंप्लीट करना है। और क्लास सेवन आज कौन सा पेज करने वाले हैं बेटा हम? पेज नंबर है आपका 69 ये ओपन कर लीजिए सभी बच्चे। और इसमें टॉपिक जो है हमारा बेटा, वो है Landscape. तो यहाँ से हम कलर के साथ अपने Landscape का पेज करेंगे। स्टार्ट करें बेटा। तो स्टूडेंट्स देखिए क्या है टॉपिक हमारा आज का, Landscape poster colour step by step. ठीक है, ये स्टेप वन, टू और थ्री स्टेप में यहाँ हमारा Landscape करके दिखाया हुआ है। सबसे पहले स्टेप वन में क्या है, सारे शेड्स जो है लाइट लिए हैं हमने, बैकग्राउंड का भी और जो ट्री है इन सब का भी लाइट शेड लिया है। नेक्स्ट स्टेप में हमने थोड़ी सी उसमें डार्कनेस की है, उन सभी शेड्स में एक और शेड मिलाया है। और लास्ट जो है हमारा स्टेप थर्ड, उसमें हमने बेटा सारी अपनी फाइनल ड्राइंग कलरिंग कंप्लीट कर ली है। तो इस तरह से हमारा पोस्टर कलर से ये Landscape यहाँ पर बनेगा। तो चलिए इसी इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम अपना जो ये पेज है 69 Landscape वाला, इसे करते हैं कलर के साथ। तो पोस्टर कलर के साथ आप कर लीजिए, और जिन बच्चों के पास पोस्टर कलर नहीं है वो बच्चे ऑयल पेस्टल से या अपने जो कलर्स उनके पास हैं उन कलर के साथ इस Landscape को करेंगे। तो स्टार्ट करें बेटा। देखिए सबसे पहले हमें लाइट शेड लेना है। तो पहले हम यहाँ बाहर जो ये हल्का पिंक इफेक्ट यहाँ पर दिखाया हुआ है, यहाँ देखिए इस वाले पेज में बिल्कुल लाइट हल्का, तो उसको करने के लिए हम थोड़ा सा रेड लेंगे और रेड के साथ थोड़ा सा वाटर टच करके हम बिल्कुल हल्का शेड यहाँ पर बैकग्राउंड में लेंगे। ये इस तरह से बेटा हम यहाँ ले रहे हैं लाइट शेड। जब भी आप वाटर कलर यूज़ कर रहे हैं तो हमेशा कलर प्लेट रखिए अपने साथ, वेस्ट क्लॉथ रखिए ब्रश साफ करने के लिए, और बॉल रखिए पानी के लिए, या कोई कंटेनर रखिए जिसमें आप पानी रख सकें। तो यहाँ पे बेटा थोड़ा सा रेड के साथ पानी मिक्स करके हमने ये अपना बैकग्राउंड का किया है। उसके बाद हम और किसमें कलर ले सकते हैं, अब हम यहाँ पर जो हमारी ये रिवर दिखाई है इसमें लाइट ब्लू कलर लेंगे। तो इसी तरह यहाँ पर भी हम पानी के साथ ब्लू कलर लेंगे अपना। पहले हम यहाँ थोड़ा सा पानी ऐसे टच कर रहे हैं और उसके साथ फिर हम हल्का सा ब्लू यहाँ पर लगाएँगे इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से कर लेंगे फ़र्स्ट स्टेप में और बाद में फिर हम इसे और थोड़ा सा कहीं कहीं पे डार्क शेड दे देंगे। और उसके बाद हम यहाँ ले लेते हैं ग्राउंड में जो है कलर, उसके लिए हमें थोड़ा येलोइश चाहिए है। तो येलो का एक लाइट शेड लेते हैं हम और उसमें थोड़ा थोड़ा ग्रीन भी मिक्स कर देंगे। तो येलो कलर ले रहे हैं हम यहाँ नीचे। ग्राउंड वाला एरिया जो हम दिखा रहे हैं बेटा यहाँ पर। अब ट्री है हमारे तो ट्रीज में और माउंटेन में भी हम एक हल्का ब्लूइश शेड ले लेते हैं, बिल्कुल हल्का यहाँ पर कर लेंगे हम माउंटेन में। और उसके बाद फिर हम ये सारा जो हमारा फ़र्स्ट कोट हो गया है यहाँ पर कलरिंग का, ट्री में भी ले लेते हैं हम फ़र्स्ट स्टेप कलरिंग। तो उसके लिए भी हमें बिल्कुल पतला पतला कलर लेना है, लाइट शेड। जहाँ जहाँ ग्रीन का पार्ट है देखिए कहाँ कहाँ है, सब जगह हम एक लाइट शेड दे देते हैं। इस तरह से बेटा फ़र्स्ट जो स्टेप था हमारा वो यहाँ पर हो गया है। अभी हम इसे थोड़ा सा ड्राई होने देते हैं, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप इसका करेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने अपना जो भी ग्रीन वाला पार्ट था और सेकंड जो स्टेप था हमारा उसको कर लिया है। उसमें अब हमारा और क्या करना है हमें, यहाँ देखिए ये हट के ऊपर हम ब्राउन लेंगे, ब्राउन कलर, और जो ट्री के ये हैं ट्रंक वगैरह इनमें भी हम ब्राउन कलर लेंगे। पहले हम ये हट के ऊपर कर लेते हैं और इसमें एक हल्का सा यहाँ पर डार्क देकर टोन थोड़ा सा हट में ऊपर, और फिर थोड़ा सा हम यहाँ पर लाइट भी कर देंगे उसको। ये देखिए इस तरह से, और यही कलर हम यहाँ कर रहे हैं।
यहाँ आ जाएगा सारे जो ये हमारे ट्री के हैं, ब्रांचेस वगैरह, ट्रंक है ट्री का, सब में आप ऐसे ब्राउन कलर कर दीजिए। पीछे माउंटेन में भी कलर कर दिया है बेटा हल्का, इसी तरह कर लेंगे आप। ये भी हमारा बिल्कुल हल्का हल्का ऐसे आप, इसमें लीव्स नहीं है इसमें, तो इस तरह से आप कर देंगे। और अब हमारा बेटा ये वाला जो पार्ट है, यहाँ पर हम थोड़ा सा ग्रेइश कलर ले लेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर करते हैं हम थोड़ा सा ब्लू टच करके। इसमें स्टोन जो ये यहाँ पर है, इसमें हम ब्लू में डार्क करने के लिए हल्का सा ब्लैक टच करेंगे, तो हमारा वो ब्लू ब्लैक बन जाएगा। इस तरह से। उसको हम जब ये और अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगा तो ये सारी जो लाइंस हमने करी हैं, कलर जिसमें भी हमने किया है, इन सबको हम लाइन आउट करेंगे स्केच पेन के साथ, या ब्लैक पेन आपके पास है तो पतली टिप वाला, तो उससे भी आप इसे आउटलाइन कर सकते हैं। तो बेटा इसे थोड़ा सा ड्राई होने देते हैं, उसके बाद फिर हम इसमें सारी आउटलाइनिंग करके इसकी डिटेल निकालेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने अपनी स्केचिंग कंप्लीट कर ली है और यहाँ पर डिटेलिंग भी कर दी है इसकी। तो इसी तरह से बेटा आप अपना ये Landscape वाला पेज पूरा करेंगे और इसको फॉलो करते हुए ये यहाँ पर भी आपको Landscape ही करना है। इसमें आपको यहाँ से देख के ड्रॉ करना है और ड्रॉ करके फिर कलर करना है। तो ये आपका काम हो गया है बेटा 69 पेज नंबर का, और ये सिक्स जो पेज 71 है ये आपने करना है, ये आपका होमवर्क है। तो चलिए बेटा फिर इन सभी दोनों पेजेस को आप कर लीजिए और उसके बाद काम करने के बाद अपना जो काम है वो मुझे भेजेंगे। तो चलिए फिर अगली क्लास में मिलते हैं। Okay, bye.